अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। हस्बैंड ऑफिस चले गए हैं और अब मैंने बच्चों को करना है बिज़ी पूरा दिन के लिए। बच्चों के एग्ज़ाम्स हो गए फिनिश और अब वो सिर्फ घर पे तबाही मचाने के लिए। तो मैंने उनको सुबह सवेरे एक्टिविटी दे दी है और अब आप देखिएगा क्या करते हैं, क्या बनाते हैं। फ़िज़ा की एक्टिविटी भी है, मास की एक्टिविटी भी है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। मैंने छोटी छोटी एक्टिविटी बुक्स जो है संभाल के रखी होती हैं ताकि मैं इनको थोड़ी देर के लिए होल्ड कर सकूँ, संभाल सकूँ। तो ये देखिए मैं इनको अब क्या एक्टिविटी देती हूँ और फ़िज़ा का रिज़ल्ट आप देखिएगा, फ़िज़ा क्या करती है, मास का रिज़ल्ट देखिएगा, मास क्या करता है और मुज्तबा क्या करता है वो भी दिखाती हूँ।
जब भी कलर चैलेंज दो, जब भी इनको पढ़ाने बैठो तो मुज्तबा आ जाता है और वो 500 बार कोई बास्केट उलटता है और 500 बार मैं समेटती हूँ और बहुत मेस क्रिएट करता है बच्चा। एनीवेज़ बच्चों को बिज़ी रखने का सबसे अच्छा तरीका होता है, हेल्दी एक्टिविटी होती है, इससे बच्चों बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं। ऑल दो उनके एग्ज़ाम्स हो गए हैं लेकिन बच्चों को किताबों के साथ जोड़े रखा करें, इस तरह इनकी मोबाइल कम से कम यूज़ करेंगे, मेंटली ये एक्टिव रहेंगे, ब्रेन के मसल्स, ब्रेन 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 के जितने कॉग्निटिव फंक्शंस हैं वो सब के सब एक्टिव हो जाएंगे। और ये मैंने फ़िज़ा को दिया था ट्री सिंपल, और ये ब्रांचेस बनी हुई है ट्री की, और मैंने अब कहा था इस पर एक्टिविटी बुक है और उसके ऊपर लिखा हुआ था कि फोर सीज़न आपने ड्रॉ करना है। अब देखें फ़िज़ा अपने मैजिकल हैंड से कैसे ड्रॉ करती है। तो बच्चों को होल्ड करने का सबसे अच्छा तरीका होता है। और इस मतलब आजकल तो हमने बिल्कुल ही छोड़ दिया ये सब करना, पढ़ना लिखना। हमने हम अपने घरों में अख़बारें आना बंद हो गई हमारे घरों में। और पहले हम जब छोटे होते थे, अब मुझे अच्छी तरह याद है टू थाउज़ेंड का दौर था और बहुत छोटे होते थे हम लोग, तो उस वक्त हमारे घरों में वो आते थे रिसाले नौनिहाल वगैरह, ये सब अख़बार के साथ आया करते थे और बहुत अच्छा एक हुआ करता था दौर। अख़बारें पढ़ते थे हम, मैगज़ीन्स पढ़ते थे, रिसाले पढ़ते थे। अब हमने पढ़ाई छोड़ दी है बिल्कुल बिल्कुल हम पढ़ना छोड़ गए। हम ख़ुद भी मोबाइल यूज़ करते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारे बच्चे भी मोबाइल यूज़ करते हैं। थोड़ी देर मुज्तबा कह रहा था कि मैंने व्लॉगिंग करनी है और कैमरा कहीं था और हम कहीं थे। <laughs> ये मुज्तबा व्लॉगिंग कर रहा है। <laughs> माशाल्लाह बोल दीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मेरे व्लॉग पसंद आए तो लाइक कर दिया करें, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर भी हिट कर दिया करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी, मज़ीद नई अच्छी वीडियोस बनाऊंगी। थोड़ी देर मेरा बेटा व्लॉगिंग कर रहा था, हम उनको मैंने बिज़ी कर दिया था। अब देखिए फ़िज़ा ने एक चीज़ ड्रॉ कर ली है। मैंने इनको इसी तरह बिज़ी रखती हूँ। बाबा घर पे ना हो तो फिर बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि थोड़ी थोड़ी देर बाद मुझसे कुछ ना कुछ डिमांड करते हैं और जंक फूड डिमांड करते हैं, कभी चॉकलेट दे दो, कभी चिप्स दे दो। तो फिर मैंने इनको एक आध मरतबा नाश्ता करवा के किसी एक्टिविटी में लगा देती हूँ, फिर इनको कोई ना कोई चीज़ प्रोवाइड करती हूँ, फिर इस तरह किसी और एक्टिविटी में इनको इन्वॉल्व करती हूँ। और क्योंकि मैंने सारा दिन इनको अकेले होल्ड करना होता है, मुझे बोर ये बोर ना हो जाएं और मैं भी ना थक जाऊँ इनको संभाल संभाल के, तो ये बड़ी अच्छी एक्टिविटी मैं इनको बिज़ी रखती हूँ। फिर आदत भी अच्छी बन जाती है बच्चों की। और सुकून आ जाता है दिल को कि आपने अपने बच्चों को किसी प्रोडक्टिव, आज आपका दिन प्रोडक्टिव रहा, आज आपने कोई अच्छा काम किया। तो अल्लाह ताला हम सबके घरों में सलामती रखे, खुशहाली रखे और मेहनत कर, कर करने से कभी ना घबराया करें। बच्चे बहुत मेहनत मांगते हैं, बच्चे पैदा करना बहुत आसान है, बच्चे पालना बहुत मुश्किल काम है। ये बहुत मेहनत मान मांगते हैं। जो न्यू पेरेंट्स हैं ख़ास तौर पे उनके लिए घबराना नहीं है। और आजकल हम वैसे भी पेशेंट इम्पेशेंट होते जा रहे हैं, हमारे हौसले कम होते चले जा रहे हैं। तो ये जो औलादें होती हैं, जो बच्चे होते हैं, ये बहुत मेहनत मांगते हैं, इनका हर हर दिन मेहनत होता है और हमें बिल्कुल नहीं पीछे हटना चाहिए, बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए मेहनत से। अपने बच्चों की हर एक्टिविटी पर नज़र रखनी चाहिए और जो है देखना चाहिए कि कौन सा बच्चा किस एक्टिविटी को ज़्यादा पसंद करता है, उनकी इंटेलिजेंस के हिसाब से। मल्टीपल इंटेलिजेंस की मैंने वीडियो भी बनाई हुई है, अपने इस चैनल पे भी मैंने अपलोड कर दी थी आप लोगों की सहूलत के लिए। तो अपने बच्चों को प्रोडक्टिव डे, अब हर दिन अपने बच्चों का प्रोडक्टिव रखें, आ, कुछ ना कुछ सीखें, वो हर दिन कुछ नया सीखें जिससे उनके ब्रेन के फंक्शंस अच्छे हों। बस दुआओं में याद रखा करें, यूं ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और मुझे सपोर्ट करते रहें। मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है और जैसे जैसे मुझे आप सपोर्ट करते रहते हैं, हर नया दिन मेरे लिए भी मोटिवेशन लेकर आता है। ये देखें जी, फ़िज़ा ने माशाल्लाह अपने मैजिकल हैंड से समर विंटर ऑटम स्प्रिंग जो है वो ड्रॉ कर लिया है। तो ये बस ये फ़िज़ा की तो स्पेशल इंटेलिजेंस रखती है, मींस के वो इंटेलिजेंस जो आर्ट पिक्चर लवर होते हैं, पिक्चर लविंग पीपल होते हैं। माज़ जो है वो भी साढ़े पाँच साल का है, इंशाल्लाह वो छठे साल में लगने वाला है। तो उसकी इंटेलिजेंस मैं देखूंगी कहाँ पर है, क्या है, किस तरफ ध्यान है। वैसे मुझे लगता है कि वो मैथमेटिकल इंटेलिजेंस लेके पैदा हुआ है। ये सारी फिर एग्ज़ाम्स चूँकि ख़त्म हो चुके थे और सारे जो इनके जो पुराना कोर्स था उसको मैं संभाल लूँगी या तो डोनेशन में दे दूँगी और फिर जो है इसको मैं किसी शॉपर में पैक करके रख लूँगी। रद्दी जितने इनके एग्ज़ाम्स और पेपर ये सब हुए थे ये सब सेपरेट कर लूँगी। ये मेन टास्क होता है मेरा आफ्टर फाइनल एग्ज़ाम्स। और ये देखें सारा कोर्स, क्योंकि कोर्स बहुत महंगा है, अब, अब तो बीस बीस हज़ार के कोर्स आ रहे हैं, कोर्स बहुत महंगा है, तो इसको मैं संभाल के सेव करके रख दूँगी माज़ के लिए। माज़ फ़िज़ा से दो साल ही पीछे है। तो ये सारा मेरा दिन होता है, इसी तरह से गुजरता है। तो बस ये कुछ बुक्स हैं, इंग्लिश की तीन होती हैं, मैथ्स की तीन होती हैं, तो ये मैं सारी जो है समेट के रख लूँगी एक जग, जगह बंच बना के। मेरे पास हर क्लास का ना वो बना हुआ है, अलग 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 जो है कोर्स का मैंने एनवलप बना के रखा हुआ होता है। मुज्तबा मेरी हेल्प कर रहे थे। फिर बच्चे बच्चों को बिज़ी इधर ही रखा होता है मैंने। फिर इनको मैंने दन, दन नाश्ता दिया। नाश्ता करने के बाद, क्योंकि बाबा ऑफिस से नाश्ता सिर्फ हमने करना है, नाश्ता करने के बाद मुझे माज़ ने कहा कि मुझे चाहिए cake. Maaz cake lover, Maaz pizza lover, तो मैंने माज़ के लिए बनाया था केक। लाइट नहीं थी सारा काम मैनुअल किया है मैंने, बीट भी हाथ से किया है और फिर मैंने जो है बेक भी इसको अपने देसी ओवन में किया है, यानी पतीली में बेक किया है। केक अच्छा बन गया था और सारा दिन उन्होंने कुछ ना कुछ मुझसे लेना ही था, मांगना ही था, तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना इनको एक दफ़ा बना के दे दूँ। हाँ, मेरे व्लॉग्स में आपको अक्सर नज़र आता होगा माज़ जो है मुझसे केक बनवाता है, सिंपल स्पंज ड्राई केक खाता है। इसको क्रीम वाले केक इतने नहीं पसंद हैं, ये बर्थडेज़ पे तो खा लेता है, लेकिन यूजुअली ये हर दूसरे तीसरे दिन केक मांगता है और स्पंज मांगता है ये सिंपल, और मैं इसको वही बना के देती हूँ। इसमें अगर मैं फ्रूट्स ऐड कर दूँ, टूटी फ्रूटी ऐड कर दूँ, कुछ कुछ भी ऐड कर दूँ तो वो उसको पसंद नहीं करता। तो बस मैं बना देती हूँ। अब तो मेरे लेफ़्ट हैंड का, लेफ़्ट हैंड की बात है उसके लिए बनाना। हाँ, फ़िज़ा आ गई थी और फ़िज़ा कहती थी मैंने भी एक केक बनाना है और मेरे पास जो है इस वक्त एग्स नहीं थे घर में इतने जो अवेलेबल थे, दो तीन अंडे थे, मैंने उसी से इसको बना कर दे दिया था और अच्छा बना था। बहरहाल लाइट नहीं थी और मैं भी बिज़ी हो गई और बच्चे भी बिज़ी हो गए। इस तरह सारा दिन खाता रहेगा माज़ और मेरी छुट्टी हो जाएगी। <laughs> मैंने उसको नाश्ता करा दिया था। बीच में जो बच्चे मांगते हैं ना ये खाना है वो खाना है, बीच में स्नैकिंग करते हैं बच्चे, फिर वो उससे मेरी छुट्टी हो जाती है। मैं केक देती हूँ, काट के रख देती हूँ और वो सारा दिन खाते रहते हैं। तो ये अच्छी मेरा मेरा भी टाइम पास हो जाता है, मेरे मेरे भी थोड़ी सी बचत भी हो जाती है मेरे टाइम की। हालांकि मेहनत मांगता है लेकिन कोई बात नहीं, बच्चों पे मेहनत करनी पड़ती है। इसी तरह बच्चे बड़े होते हैं, हिम्मत करनी पड़ती है। अच्छा जी, ये मेरा केक रेडी हो गया है। साथ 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 ना मेरा मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। मुज्तबा है ना वो अपने बहुत से सारे बहुत काम कह रहा है, मुझे मामा ये कर दो, मुझे मामा वो कर दो। देखें केक मेरा ज़बरदस्त रेडी हो गया। ये देखें कितना सॉफ्ट स्पंज बना, अभी गर्म है, हालांकि मैंने कट कर दिया था बच्चों को, बच्चों को मैंने कट कर दिया। सॉफ्ट सा केक था और हर कोई अपने अपने केक के हिस्से लेके चला जा रहा है। माँ जो है काउंटिंग पे बैठ जाता है और फिर वो फ़िज़ा अपना लेके अलग हो जाएगी। माँ ये मुज्तबा सो के उठा था और ये <laughs> वेट कर रहा था कि भाई मुझे कब देगा। तो हर कोई अपने अपने हिस्से लेके अलग हो जाता है। ये देखें ये फ़िज़ा लेके बैठ गई है अपना, टेरेस में चली गई है। और फिर जो है मुज्तबा है वो अपना अलग लेके निकल रहा होगा पतली गली से। ये लें जी, ये मुज्तबा साहब ने अपना। अच्छा जी, आज की क्या दुआ है? आज की दुआ है रिज़्क में फ़रावानी के लिए, पैसे में बरकत के लिए आपने पढ़नी है सूरह सूरह। अच्छा जी, paison main barkat के लिए आपने जब भी अपने पैसे काउंट कर रहे हैं, पैसे या salary जब आपको मिले तो आपने तीन बार उस पर सूरह कौसर इन्ना अतैना ये पढ़ें, आपकी salary में आपके paison main barkat आ जाएगी। salary बढ़ना तो दूर दू, बाद की बात होती है। दुआ किया करें कि जो रब आपको रिज़्क अता फरमा रहा है उसी में बरकत डाल दे। बच्चों ने साइकिलिंग की थी, साइकिलिंग के बाद मैंने थोड़े फ्रूट्स काट के दिए और आज मैं आपको रेमेडी भी दूंगी कि कैसे अगर कोई chikoo आपका निकल आता है कच्चा, chikoo अगर कोई आपका कच्चा निकल आता है तो आपने उसको कैसे सेव करना है, उसको कैसे पकाना है।
ठीक है, ये आप मेरे, जब मैं किचन में जाऊँगी तो मैं आपको ये रेमेडी दूँगी। अभी तो मैंने सारा घर साफ़ किया, बच्चों को फ्रूट्स दिए हैं, हेल्दी फ्रूट्स हमेशा दिया करें। मेरे बच्चे माशाल्लाह डेली फ्रूट कोई ना कोई खाते हैं, दो किस्म का फ्रूट तो मैं लाजमी उनको देती हूँ। ये वाहिद एक अल्लाह ताला ने ज़रिया बनाया। देखें सेब महंगे सस्ते जो भी लें, लेकिन उसमें आपको आयरन बराबर का मिलेगा। ये अल्लाह का, अल्लाह का इंसाफ है जो अल्लाह ने अपने बंदों के साथ किया है, और अल्लाह की ज़ात बहुत इंसाफ करने वाली है। तो फ्रूट्स ज़रूर ऐड करें अपनी लाइफ में, महंगा वाला ना लें, सस्ता वाला ले लें, ठीक है। मार्केट में हर तरह के चीज़ मौजूद होती है, अब वो आप पर है कि आप अपने बजट को कैसे मैनेज करते हैं, आप अपनी सैलरीज़ के अंदर रहकर कैसे सब कुछ मैनेज करते हैं। बाकी दुआ यही करनी चाहिए कि हमारे रिज़्क में, हमारे जो भी अल्लाह ने हमें अता फ़रमाया है उसमें बरकत आ जाए। बरकत के लिए बहुत दुआएं किया करें और सुकून के लिए अपने लिए बहुत दुआएं किया करें। बच्चे थोड़ी देर खेल रहे थे, मैंने कहा चलो सफाई कर लेती हूँ, और हर थोड़ी देर बाद मेरे घर में मैस होता है क्योंकि माशाल्लाह माशाल्लाह ये बिज़ी रहते हैं। और यकीन माने बच्चों को रोका ना करें, जिस घर में मैस क्रिएट नहीं होता। <laughs> दादो आ गई बच्चों की, <laughs> मुझे नहीं पता है चुपके से मेरे कमरे से गुजरी है। <laughs> ये अक्सर ऐसे ही चुप चुप, I don't know why, थोड़ी थोड़ी सी वहमी खातून है और ये मेरे कमरे से गुजरी हैं, that's it. बस ये सफाई करूँगी। अभी ये देखें सफाई कर रही थी, सफाई ऑलमोस्ट करने ही वाली थी तो बच्चे आ गए। अब सफाई करके हटूँगी तो फिर गंदगी मच जाएगी, तो मेरा सारा दिन ऐसे ही चलता रहता है। और अकेले हूँ, यकीन मानिए इतना बोरिंग दिन होता है। हस्बैंड मेरे एक दिन नाइट पे होते हैं, एक दिन डे पे ड्यूटी पे होते हैं। ये देखें ऐसे कचरा फैला है इस घर में जैसे बारात आई थी और वो खाना खा के गई है। तो ये मेरी बार बार ड्यूटी यही होती है, सफाई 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 सफाई। ये सफाई की सारी मेरी ड्यूटी है। और हस्बैंड हो तो वो तो धुलाई भी शुरू कर देते हैं। <laughs> मैं इतनी है वो नहीं करती, तीन तीन बच्चों में मैं अब धुलाइयाँ नहीं कर सकती। ये हालांकि डस्टबिन यूज़ करते हैं, डस्टबिन भी यूज़ करते हैं, लेकिन जहाँ बैठते हैं वहाँ टिक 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 कुछ ना कुछ ये लोग लगे रहते हैं। और सफाई किया करें, सफाई निस्फ़ ईमान है। हमारे नबी को सफाई पसंद है, अल्लाह को सफाई और ख़ूबसूरती बहुत पसंद है, तो सफाई बहुत ज़रूरी है। देखें घर छोटा बड़ा नहीं होता, घर रेनोवेट है कि नहीं है वो बात की बात है, लेकिन सफाई लाजमी रखा करें। पेंट नहीं हुआ हुआ, ये चीज़ बनवाने वाली है, वो चीज़ बनवाने वाली है, ये बात बात की होती है, लेकिन जो आपके हाथ में है वो आपने करना है। आपके हाथ में सफाई वो आपने करनी है। साफ़ सुथरा रखें, चाहे घर छोटा है बड़ा है, अमीर का है गरीब का है, सफाई इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, ठीक है। हालांकि मेरा किचन अब अभी रेनोवेशन मांग रहा है, मेरी कैबिनेट्स हैं बहुत पुरानी हैं, ज़ाहिर है मैं जब शादी हो के आई तब उससे पहले की लगी हुई हैं, लेकिन मैं सफाई रखती हूँ जितना मेरे उसमें हो सकता है मैं कर लेती हूँ। अच्छा, यहाँ पर मैं पाए बना रही थी आज, आज क्योंकि कल मैंने बर्गर्स बना लिए थे तो मैं फिर मैंने पाया जो है वो कैंसिल कर दिया था। आज मैं पाया बना रही हूँ, बच्चों को खेल में लगाया हुआ है। अब आते हैं, ये देखें मेरा पाया अपनी फुल पीक पे है, हल्की आंच पे पक पकता रहेगा। हम ज़्यादा लोग नहीं हैं तो मैं दो पाए ही बना लेती हूँ तो मेरे लिए काफ़ी हो जाता है, इतना ज़्यादा पाए हम नहीं बनाते हैं, बच्चे तो खाते नहीं हैं। और ये मेरी बेटी है, मैं इनको पढ़ाने बैठी हुई थी।
और ये कुछ किचन में जाऊँ तो किचन में भी किताबें आ जाती हैं, किताबों पर भी नान चने के दाग जो हैं वो लगे हुए होते हैं। तो सारा दिन बच्चों के साथ ऐसा ही होता है। ये देखें, ये लड़का क्या कर रहा था वॉशरूम में। जो बड़ा भाई है दादा के वॉशरूम में गया था और उसने क्या किया है बात दादा के बड़े भाई के। ये लड़का जो है बड़े भाई को अलमारी से जूतियाँ निकाल निकाल के मार रहा था और कह रहा था तुम दादा जान के वॉशरूम क्यों गए हो। ये लड़का इतना तेज़ है पिद्दू, इसने अलमारी से जूतियाँ निकाली और बड़े भाई को मारना शुरू कर दी। ये जूतियाँ और एक जॉगर्स, ये इसके ये हालात हैं, इसके चेक करें। अच्छा जी, चीकू, चीकू ये मेरे कुछ कच्चे थे, इनको मैं आज कैसे पकाऊंगी। चीकू जिसके भी लाहौर वालों के लिए, स्पेशली कराची वालों को पता होता है, चीकू अगर आपके कच्चे निकल आएँ तो चीकू को आपने किसी शॉपर में रख के और आटे में दबा देना है एक दो दिन के लिए, तीन दिन के लिए। यकीन माने चीकू इतने मज़े के और मीठे निकलेंगे कि जिसका जवाब नहीं। ऐसे आपने चीकू को शॉपर में बंद करना है और आटे में दबा देना है इस तरह। व्लॉग पसंद आ जाए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़। कमेंट ज़रूर कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। रात का खाना खाएंगे और बहुत एंजॉय करेंगे। हस्बैंड ऑफिस से आ गए थे, रोटी जो उन्होंने बाहर से मंगवाई थी, पाया देखें मेरा कितना मज़ेदार है।